हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं? कल आप सभी बच्चों का रिजल्ट आ गया था बीकॉम ऑनर्स सेमेस्टर टू का, और उसमें काफ़ी सारे बच्चों का कॉर्पोरेट अकाउंट का पेपर इतना अच्छा नहीं गया था, फिर भी काफ़ी सारे बच्चे पास भी हैं और कुछ बच्चों के थोड़े कम नंबर भी आए हैं या कुछ बच्चे रह भी गए हैं कॉर्पोरेट अकाउंट में, क्योंकि एग्ज़ाम ही ऐसा था, लेकिन मैक्सिमम बच्चे पास हैं उसमें। अब हमारा रिजल्ट आ गया है तो आप सभी को लापरवाही बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। मेरे हिसाब से आपको बीकॉम सेमेस्टर थ्री स्टार्ट कर देना चाहिए और कुछ सब्जेक्ट कंपलसरी है जिसके अंदर जो हमारा एक सब्जेक्ट है इनकम टैक्स, सर ये कंपलसरी है और बहुत बड़ा सब्जेक्ट है एक तरीके से। टोटल बात करें तो आपके पास चालीस दिन है, क्योंकि दिसंबर 26 या 28, आई गेस एक्चुअल डेट नहीं याद मुझे, 26 या 28 तारीख को आपका एग्जाम है और आज आपका 16 तारीख है। तो टोटल आपके पास इनकम टैक्स के लिए डेज इतने बचे हैं। अब 40 दिन में कैसे खत्म करने हैं? जो बच्चे यूट्यूब पे क्लास ले रहे हैं वो यूट्यूब पे क्लास अगर देखेंगे आप तो सैलरी सैलरी की शायद मैंने अभी तक 37 क्लासेस डल गई हैं और इनफैक्ट मैं डेली बेसिस पे डाल ही रहा हूं और टीम अभी भी वर्क कर रही है। मैं डेली बेसिस पे डाल रहा हूं और टीम अभी भी वर्क कर रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा डाले। अब मैंने दो दो चार चार वीडियो भी डालना चालू कर दिया है। तो जो बच्चे यूट्यूब पे स्टार्टिंग से अवेयर थे उनको कोई टेंशन नहीं है, लेकिन जो बच्चे आज देख रहे हैं वीडियो रिजल्ट आने के बाद डिसाइड कर रहे हैं कि सर अब मुझे तो पढ़ना है, पिछला वाला टर्म गया, अब तो हमें पढ़ना है, तो वो बच्चे यूट्यूब पे पढ़ेंगे तो it's will be time taking. जिनका सिटिंग कैपेसिटी या रीडिंग कैपेसिटी ज़्यादा है वो यूट्यूब से पढ़ लें, और जो बच्चे चाहते हैं क्विकली करना, तो मैंने क्या करा है उन बच्चों के लिए स्टार बना दिए हैं वीडियो के ऊपर इनकम टैक्स के, यानी जो नेसेसरी कंसेप्ट वाइज है, क्योंकि मैं हर एक क्वेश्चन भी करा देता हूं टेन ईयर के, मेरी आदत है। तो जो कॉन्सेप्ट वाइज आपको चाहिए, और देखो एक मैं एक क्वेश्चन बोर्ड पे करवा रहा हूं, it will be take time half an hour, और एक क्वेश्चन आप करोगे खुद कॉन्सेप्ट आने के बाद, it will be take ten minutes. तो जितने मैं पांच क्वेश्चन आप खुद कर सकते हो मैं एक ही कराऊंगा, तो आपको दो तीन क्वेश्चन देख के करना होगा। तो यूट्यूब के ऊपर तो मैं स्टार नहीं लगा सकता, लेकिन मैंने एप्लीकेशन के अंदर स्टार लगा दिया है। चालीस दिन जो भी बचे हैं आपके, जो बच्चा, मैं कुछ बच्चे मुझे कह सकते हैं कि सर आप एप्लीकेशन पे, मैं बोल दूं एग्जाम से पहले पूरा सिलेबस यूट्यूब पे डलेगा, ये मेरी गारंटी है। कैसे भी करूं, चाहे रात दिन करके करूं, डालूंगा यूट्यूब पे सारा सिलेबस। जो बच्चे बहुत दूर दूर के पढ़ रहे हैं, चाहे किसी भी यूनिवर्सिटी पे, आपको पूरा सिलेबस यूट्यूब पे मिलने वाला है। ये मेरी कमिटमेंट है आपसे। मेरे लिए हर एक स्टूडेंट, स्टूडेंट की डेफिनेशन सिर्फ स्टूडेंट है जो मेरे लिए है, चाहे बच्चा यूट्यूब पे हो चाहे एप्लीकेशन पे हो। कुछ ऐसे बच्चे हैं जो कि बोलते हैं कि सर हमें जल्दी जल्दी सिलेबस खत्म करके पेपर देकर छुटकारा पाना चाहते हैं, या फिर हमें तुरंत डाउट आता उस डाउट को सॉर्ट आउट नहीं कर पा रहे। वैसे बच्चों के लिए अब मैंने क्या करा है कि एक चैप्टर में, जैसे सैलरी का आपने देखा ही है कि आपके 37 क्लासेस है, तो उसके अंदर कॉन्सेप्ट वाइज सिर्फ 10 क्लासेस में मैं खत्म कर दूंगा। रिकॉर्डेड लेक्चर है और जितने भी आगे के चैप्टर्स हो रहे हैं वहां पे वो तो सारे लाइव ले ही सकते हो और वो भी रिकॉर्डेड रहेगा अनलिमिटेड व्यू के साथ, और साथ के साथ चैप्टर रिडक्शन कर दूंगा जिससे आप कॉन्सेप्ट वाइज कर सको। बहुत नॉमिनल सा चार्ज होगा इसका। देखो मैं नॉमिनल का मतलब आपको कस्टमर केयर नंबर नीचे दे दिया जाएगा और उस कस्टमर केयर नंबर पे आप कांटेक्ट कर लीजिए, आप प्राइजेस पूछ लीजिए और वो आपको एक नॉमिनल जो एप्लीकेशन पे हमारा प्राइस चल रहा होगा उससे कम में आपको दिया जाएगा। आपसे बता देंगे कि यूट्यूब पे ये वाली वीडियो देख के आए थे, सर ने कहा था नॉमिनल प्राइस। अब देखो नॉमिनल प्राइस का कोई डेफिनेशन नहीं है। अगर मैं कहूं कि सर नॉमिनल प्राइस सौ रुपये लिया जाता है तो बच्चे कहते हैं सर सौ भी ज़्यादा है। मैं कहूं हजार लिया जाता है तो बच्चे कह रहे हैं हजार भी ज़्यादा है। कुछ बच्चे कहते हैं सर सौ रुपये में क्या पढ़ाओगे आप, कुछ बच्चे कहते हैं सर हजार बहुत कम है। तो नॉमिनल की कोई डेफिनेशन है, इसलिए मैंने बोला नॉमिनल। लेकिन हाँ मैं आपको टेंटेटिव आइडिया दे दूं, पांच सौ रुपए तक का प्राइस आपका पांच सौ से छह सौ के बीच में जैसा भी रहता है वो होगा। सर इसमें क्या फीचर मिलेगा, चलो हम एनरोल कर भी लेते हैं। पहली फिर से मैं आपको बता रहा हूं कि यूट्यूब पे सारा सिलेबस होगा। मेरे इस वीडियो के बनाने के बाद फोर्सफुली नहीं आप बोलो कि सर हम वहां चले जाते हैं, लेकिन हाँ यूट्यूब पे आपके अकॉर्डिंग नहीं रहता, वो मैं डेली वीडियो डालूंगा। ऐसा भी हो सकता है कि एग्जाम वाले दिन तक वीडियो चले, लेकिन यहाँ पे मैं एप्लीकेशन पे एग्जाम से दस दिन पहले जरूर सिलेबस खत्म हो जाता है यहाँ पे। तो सर इसमें क्या लाइव क्लास ले सकते हो, डाउट के लिए स्पेशल नंबर दे दिया जाता है जिसमें डाउट सेशन हो जाता है। वैसे डाउट आने की टेंशन नहीं होती, लाइव में ही पूछ लेते हैं बच्चे, और अगर लाइव नहीं ले पाए तो रिकॉर्डेड भी मिल जाता है आपको, पीडीएफ सारे नोट्स मिल जाते हैं, क्लास नोट्स मिल जाते हैं, टेन ईयर के भी साथ के साथ सोल्यूशन इसमें आपको दे दिए जाते हैं। तो बच्चों मैं यही कहूंगा, मेरा ये मोटिव बिल्कुल भी नहीं है आपसे कि आप जाके एप्लीकेशन पे कोर्स बाय करें, सेल करें, नहीं करें। मैं देखो डाल रहा हूँ वीडियो डेली बेसिस पे, आप देखते होंगे, जिन बच्चों ने सब्सक्राइब कर रखा है उन बच्चों ने काफ़ी टाइम से देखा, मैं डेली वीडियो डाल रहा हूँ और मैं डालता रहूंगा, क्योंकि यूट्यूब पे मैं वीडियो बंद नहीं कर रहा। हर एक स्टूडेंट मेरे लिए स्टूडेंट है, उसी हिसाब से मैं चलने वाला हूँ। सर पढ़ने का थोड़ा सा स्ट्रेटेजी बता दीजिए, तो बहुत जल्दी मैं वीडियो लेके आने वाला हूँ कि स्ट्रेटेजी में कौन सा चैप्टर कैसे पढ़ना है, नहीं पढ़ना, उसके अंदर बात करेंगे। मैंने यहाँ पे सारे वीडियो के अंदर लगभग लगभग जो है वो स्टार लग गए हैं। आप अगर एप्लीकेशन पे एनरोल होना चाहते हैं, नंबर दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, लिंक में, आप कर सकते हैं। अदरवाइज आप यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं तो बहुत ध्यान से आप पढ़ते रहिए, सारा सिलेबस कराया जाएगा। लेकिन हाँ, बस आप पढ़िए, आपके सिर्फ 40 दिन बचे हैं। आप अपने रजिस्टर पे 40 डेज लिख लीजिए और पहले पेज पे ही स्टार्ट 40 डेज, अगले दिन 39, 38। देखिए दिन कैसे निकलेगा, दिन ऐसे निकल जाएगा, आपको पता नहीं चलेगा। जिनका रिजल्ट अच्छा है वो तो और मेहनत कर लें, और जिनका रिजल्ट थोड़ा अच्छा नहीं रहा किसी भी रीजन से, वो इतनी मेहनत करें कि पिछला रिजल्ट कुछ बिगाड़ ना पाए अगले रिजल्ट का, क्योंकि ग्रेजुएशन में ओवरऑल परसेंटेज चेक होता है, ना कि सेमेस्टर एक के हिसाब से। तो बस आपको यही जानकारी देनी थी। Thank you so much. मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, आपका कैसे सिलेबस, क्या स्ट्रेटेजी प्लान होना चाहिए उसके अकॉर्डिंग। तो मिलते हैं हम इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में। Good night, take care, good morning, जब कभी भी आप इस वीडियो को देखें उसके हिसाब से। Thank you so much.